हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विंडो 11 में DNS server कैसे चेंज करते हैं वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस, यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आपको क्या करना है, यहाँ पे राइट साइड में नीचे बॉटम में आपको दिख जाएगा नेटवर्क एडेप्टर, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सबसे नीचे आपको दिख जाएगा एडवांस नेटवर्क सेटिंग, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे मोर नेटवर्क एडेप्टर ऑप्शन दिख रहा है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे सारा एडेप्टर दिख जाएगा। अब आप जिस भी एडेप्टर के अंदर डीएनएस चेंज करना चाहते हैं उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है, या नहीं तो आपके केस में जो भी नेट कनेक्टेड होगा जिस भी एडेप्टर के अंदर, उसके अंदर यहाँ पे क्रॉस मार्क नहीं लगा होगा, यानी अभी आपको उस एडेप्टर से इंटरनेट चल रहा है। जिस एडेप्टर के अंदर आपका नेट कनेक्टेड नहीं होगा उसके अंदर इस तरह से क्रॉस मार्क लिखा हुआ आ जाएगा, इसका मतलब उसके अंदर नेट नहीं चल रहा है, नेट कनेक्टेड नहीं है। तो इस तरह से आप पता कर सकते हैं आपका नेट किस एडेप्टर से चल रहा है। उसके बाद जिस भी एडेप्टर के अंदर आप डीएनएस चेंज करना चाहते हैं उस एडेप्टर के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रॉपर्टी दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा internet protocol version 4 TCP IP4, इसको आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नीचे दिख रहा है, इसको आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद ये दोनों ऑप्शन अनहाइड हो जाएगा। अनहाइड होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे प्राइमरी DNS server डाल देना है। इसके नीचे आपको सेकेंडरी सर्वर डीएनएस डाल देना है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको यहाँ पे करके दिखा दूँ तो जैसे मैं एग्जाम्पल के लिए आपको गूगल का DNS server डाल के दिखाता हूँ। आपके केस में कोई भी सर्वर होगा तो इस तरह से डाल दीजिएगा, जो भी आपके केस में सर्वर होगा। तो इस तरह से यहाँ पे आप सर्वर का डिटेल भर दीजिएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करने के बाद ये DNS server सेव हो जाएगा। यदि आप दोबारा देखना चाहते हो तो यहाँ से क्लिक करके प्रॉपर्टी पे जाके आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको दिख जाएगा, आप देख रहे हैं यहाँ पे DNS server सेव हो चुका है। तो इस तरह से यहाँ पे आप कोई भी DNS server आप सेट कर सकते हैं। उसके बाद ओके कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद आपको क्या करना है, इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है, इसको भी यहाँ से आपको क्लोज कर देना है। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.